हेलो दोस्तों, ट्रेडिंग डेक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले एक STOCK के बारे में जो आने वाले टाइम में आप लोगों को अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दे सकता है। और STOCK के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स के आसपास STOCK मुझे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो वीडियो की वीडियो को एंड तक देखना और आने वाले जो भी वीडियोज़ है दोस्तों उनका बेनिफिट लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं डेली कुछ वीडियोज़ अपलोड करता हूँ, कुछ स्टॉक्स अपलोड करता हूँ जिसके अंदर मुझे ऐसा लग रहा है आने वाले टाइम में मूवमेंट आ सकती है और कहाँ पे सेल टारगेट्स प्लेस करना है वह हर एक चीज़ बताता हूँ। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आप लोग देखोगे तो स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज़ का मैंने मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया हुआ है और अगर आप लोग देखोगे तो इसके अंदर ना मुझे STOCK अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स के अराउंड ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट कौन था दोस्तों? 140 और one one forty two, one fifty वाला एरिया। ये पूरा सपोर्ट है ना दोस्तों, एज एन ट्रैपिंग लेवल है। जैसे ही ये STOCK 150 वाले लेवल के ऊपर सस्टेन करेगा ना, आप लोगों को एक बूम अपर साइड देखने के लिए मिलेगी। जैसे हर एक वीडियो के अंदर मैं अपने ट्रैपिंग लेवल्स को प्लॉट करता हूँ और वहीं से आप लोगों को बैक टेस्टिंग करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से आप लोगों को एक बूम अपर साइड मूवमेंट देखने के लिए मिलती। अगर आप लोग देखोगे तो ये STOCK के अंदर भी मुझे इसी लेवल के आसपास से एक अपर साइड देखने के लिए आ, मिल सकती है अपने को। मैं आप लोगों को मल्टीपल रीज़न दिखाऊंगा कि उसके अंदर एक आ, ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम में बूम अपर साइड दिख सकती है। अगर आप लोग देखोगे तो ऊपर से नीचे तक अगर मैं आप लोगों को एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखाऊँ दोस्तों, सबसे पहले इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ मैं। ओके, अभी अगर आप लोगों को एक ट्रेंड लाइन निकाल के दिखाऊँ तो एक्जैक्टली इसी ट्रेंड लाइन के पास इसने क्या किया है, दो बार रिजेक्शन लिया है और थर्ड टाइम इसी लेवल के आसपास रिजेक्शन लिया था। अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ से नीचे से ऊपर तक मुझे एक पैटर्न ड्रॉ करते हुए दिख रहा है दोस्तों, और इसी तरीके के पैटर्न के अंदर ये STOCK ना आने वाले टाइम में आप लोगों को कामकाज करते हुए दिख सकता है। अगर मैं आप लोगों को इस STOCK ने किस तरीके से रिजेक्शन लिए थे मैं आप लोगों को अगर दिखाऊँ तो यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो फर्स्ट टाइम STOCK ने क्या किया था, यहाँ पे रिजेक्शन लिया था। मैं आप लोगों को हर एक चीज़ डिटेल में बताऊंगा, उसके बाद मैं इसके अंदर टारगेट, स्टॉप लॉस और एंट्री कहाँ पे रहने वाली है हर एक चीज़ प्लॉट करके दिखाऊंगा। अगर आप लोग देखोगे तो सेकंड टाइम यहाँ पे इसने क्या किया है, रिजेक्शन लिया है। थर्ड टाइम एक्जैक्टली इसी लेवल के आसपास इसने क्या किया था, एक एम पैटर्न बनाया था और एम पैटर्न लेते साथ एक डाउन साइड की मोमेंटम दी थी। अगर करंट मार्केट प्राइस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे इसने क्या किया था, एक ट्वीजर बॉटम बनाया था और ट्वीजर बॉटम से इसने अपर साइड बहुत बड़ी अपर साइड दिखा दी थी। अगर अपर साइड की बात करें तो सिक्सटी फाइव रुपीज़ से तीन सौ रुपये तक के, मतलब यहाँ से फाइव हंड्रेड परसेंट तक के रिटर्न STOCK ने दिखा दिए थे। और अगर करंट मार्केट प्राइस की मैं बात करूँ तो करंट मार्केट प्राइस के भी अंदर भी मुझे यहाँ पे एक STOCK ने एक एंगल्फिंग पैटर्न बनाता हुआ दिख रहा है, वो भी मंथली चार्ट के अंदर, जो कि बहुत पावरफुल साइन है दोस्तों। और यहाँ से कहीं ना कहीं मुझे एक हायर हाई बनता हुआ भी दिख रहा है और ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम में इसी लेवल के आसपास से एक अपर साइड की मोमेंटम देखने के लिए मिल सकती है। अगर मैं आप लोगों को इसके अंदर पोजीशन लगा के दिखाऊँ किस तरीके से आप लोगों को इसके अंदर प्रोजेक्ट करना है टारगेट, तो यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो एक्जैक्टली थोड़ा सा पुल बैक अगर मिलता है ना तो ये पुल बैक के साथ अपन इसको बाय करने के बारे में प्लान करेंगे। एसएल की बात करें तो एसएल में अपना हमेशा छोटा रखता हूँ और टारगेट्स बहुत बड़े रखता हूँ। एसएल की बात करें दोस्तों तो एसएल अपना जो प्रीवियस स्विंग लगा था ना एग्जैक्टली 128, 125 वाला एरिया अपना एसएल रहने वाला है। टारगेट की बात करें तो टारगेट मेरा नियर बाय ये जो प्रीवियस जहाँ से सेलिंग आई थी ना वो लेवल के आसपास के मैं टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अगर मैं आप लोगों को एग्जैक्ट बताऊँ टारगेट्स कहाँ तक होने वाले अपने, तो ये जो लेवल है ना एग्जैक्ट ये जो जोन है ना पूरा, ये पूरे जोन के आसपास अपने टारगेट्स होने वाले दोस्तों। फर्स्ट टारगेट की बात करें तो फर्स्ट टारगेट थोड़ा सा अपनी प्रॉफिट बुकिंग अपन थोड़ा जल्दी करेंगे। अगर आ, एक सेकेंड, मैं अगर आप लोगों को इसका ये सेकंड टारगेट की बात करूँ दोस्तों तो एग्जैक्टली सेकंड टारगेट ना मेरा ये लेवल के आसपास होने वाला है जो 224 के आसपास है। और फर्स्ट टारगेट अपना 224 लेवल के आसपास रहने वाला है और सेकंड टारगेट अपना 294 लेवल के आसपास रहने वाला है। एग्जैक्टली अगर आप लोगों को प्राइस लेवल के साथ दिखाओ दोस्तों, प्राइस लेवल के साथ अगर आप लोगों को एग्जैक्ट एंट्री टारगेट और स्टॉप लॉस दूँ तो यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो थोड़ा सा पुल बैक अगर मिलता है तो 165 के आसपास अपन एंट्री का प्लान कर रहे हैं। स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस छोटा रहने वाला है नियर बाय 130 लेवल। और अगर टारगेट की बात करें तो फर्स्ट टारगेट अपना रहने वाला है 222 और सेकंड टारगेट अपना रहने वाला है दोस्तों नियर बाय 288, मतलब 280 से 300 वाला जोन पूरा एज एन टारगेट एक्ट करने वाला है। तो वहाँ पे जैसे ही प्राइस चल जाएगी ना आप लोग वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोचना है। आ, हर एक चीज़ आप लोगों को डिटेल में बता दिया दोस्तों किस तरीके से आपने को आप लोगों को एनालिसिस करना है, मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करना है। अगर मैं आप लोगों को लेवल की बात करूँ ना तो एग्जैक्टली ये लेवल कितनी इंपॉर्टेंट है आप लोगों को फ्री फिर से दिखाता हूँ। प्रीवियसली इसने इसी लेवल के आसपास, मैं अभी देख रहा हूँ इसको, और प्रीवियसली इसी इसी लेवल के आसपास इसने क्या किया था, रिजेक्शन लिया था। एग्जैक्टली इसी लेवल के आसपास इसने क्या किया था दोस्तों, BREAKOUT किया था। और अभी क्या कर रहा है, इसी लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है। दोस्तों ये जो लेवल है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, आने वाले टाइम में ये लेवल के आसपास से आप लोगों को एक अच्छी खासी तगड़ी अपर साइड देखने के लिए मिल सकती है। मैं आप लोगों को क्लियरली बता रहा हूँ, स्टॉप लॉस बहुत छोटा है। अगर नियरली बात करें रिस्क टू रिवॉर्ड की तो वन इस टू थ्री के आसपास का अपना इसके अंदर रिस्क टू रिवॉर्ड में थ्री से ज़्यादा भी है, छोटी सी रिस्क है। और उसके अगेंस्ट में नियर बाय अपर साइड की बात करें तो मेरे को यहाँ से एट्टी परसेंट के अपर साइड STOCK के अंदर दिख रही है with the stop loss of सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी परसेंट का। इसी तरीके की प्रीमियम एनालिसिस के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।